Jay Hind दोस्तों, मैं आपका दोस्त चंदन सिंह फिर से आज एक बार नई वीडियो के साथ आपके अपने फेवरेट चैनल CS Technical पे। दोस्तों, वीडियो के थंबनेल से आपको पता चल गया होगा कि आज हम कौन से टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही, आज हम केंद्रीय विद्यालय स्कूल में जो बच्चों की फ़ी लगती है उस fee structure के ऊपर बात करेंगे और सभी क्लासों में कितनी फ़ी लगती है, किस बच्चे का एग्जाम्प्टेड है फ़ीस, किसका नहीं है, किसका कितना लगता है, इस पूरे टॉपिक के ऊपर आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले बात आती है कि आ, इंडिया के ज़्यादातर पेरेंट्स क्यों अपने बच्चे को केंद्रीय विद्यालय स्कूल में पढ़ाना चाहते हैं। तो देखिए, इसके दो रीज़न हैं। पहला रीज़न ये है कि केंद्रीय विद्यालय स्कूल में पढ़ाई अच्छी होती है और बच्चों को पढ़ाने वाले जो टीचर्स आते हैं वो वेल क्वालिफाइड आते हैं, क्योंकि उनका एक थ्रू प्रॉपर चैनल एक सिलेक्शन होता है, उसके बाद वो as a teacher Kendriya Vidyalaya school में अपॉइंट किए जाते हैं। पहला रीज़न ये हो गया। दूसरा रीज़न जो बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि अकॉर्डिंग टू अदर स्कूल्स, चाहे आर्मी स्कूल हो चाहे जो बाहर प्राइवेट स्कूल्स हैं, उनके अकॉर्डिंग जो है केंद्रीय विद्यालय स्कूल की फ़ी जो है बहुत ज़्यादा कम है। और इसके साथ साथ ये जो मिडिल क्लास के फैमिलीज़ होती है या कोई भी हो, उनके लिए अफोर्डेबल फ़ीस होती है, क्योंकि कम पैसे में अच्छी पढ़ाई अगर बच्चों को मिलती है तो सभी पेरेंट्स चाहते हैं कि उनके बच्चे को अच्छे स्कूल में अगर कम पैसे में पढ़ाई मिलती है तो क्यों ना अपने बच्चे को ऐसी जगह में पढ़ाया जाए। इसलिए ज़्यादातर पेरेंट्स कोशिश करते हैं कि उनके बच्चे का एडमिशन केंद्रीय विद्यालय स्कूल में हो जाए। तो चलिए अब मैं आपको fee structure के बारे में बताता हूँ। तो चलिए अब आपको स्क्रीन पे लेके चलता हूँ और एक एक चीज़ आपको समझाता हूँ कि किस क्लास के लिए कितना लगता है, किसका एग्जाम्प्टेड है, क्या है। तो चलिए स्क्रीन पे चलते हैं। तो देखिए, केंद्रीय विद्यालय संगठन का ये fee structure है, मैं आपको ये एक एक करके बता देता हूँ क्या है। तो पॉइंट नंबर वन देखिए लिखा हुआ है एडमिशन फ़ी। एडमिशन फ़ी जो है वन टाइम लगता है बच्चे का जब आप एडमिशन कराते हैं, पच्चीस रुपये। उसके बाद सेकेंड नंबर पर लिखा हुआ है री एडमिशन फ़ी। री एडमिशन फ़ी उस कंडीशन में लगता है, मान लीजिए कोई बच्चा केंद्रीय विद्यालय स्कूल में पढ़ रहा है और किसी कारण से, हो सकता है कि एबसेंट के होने की वजह से विदाउट किसी रीज़न के एबसेंट हो गया, तो अगर बच्चे का नाम कट जाता है स्कूल से, तो अगर उसका दोबारा री एडमिशन होता है तब उसको ये हंड्रेड रुपीज़ पे करने होते हैं। उसके बाद तीसरे नंबर पर लिखा है ट्यूशन फ़ी पर मंथ। देखिए मैं आपको बता दूँ, क्लास फर्स्ट से लेकर के क्लास एट्थ तक जो है सभी क्लास सभी बच्चों का जो है ट्यूशन फ़ी माफ़ होता है, यानी किसी का भी नहीं लगता है। इसलिए आप देखेंगे थर्ड ए पॉइंट जो लिखा है उसमें लिखा हुआ है क्लास नाइन्थ और टेंथ लड़कों के लिए टू हंड्रेड पर मंथ के हिसाब से ट्यूशन फ़ी लगता है। उसके बाद देखिए थर्ड बी जो लिखा हुआ है क्लास इलेवेंथ और क्लास ट्वेल्थ, जैसा कि आपको पता होगा क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में स्ट्रीम वाइज हो जाता है, तो जो बच्चे कॉमर्स और ह्यूमैनिटीज़ स्ट्रीम से होंगे बॉयज़, उनका जो है तीन सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से ये आपका ट्यूशन फ़ी लगता है। उसके बाद देखिए तीसरा पॉइंट लिखा हुआ है थर्ड सी, क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ साइंस स्ट्रीम वालों के लिए जो बॉयज़ होंगे उनके लिए फोर हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ के हिसाब से वहाँ पर चार्ज किया जाता है स्कूल के द्वारा।
उसके बाद कंप्यूटर फंड की बात करें तो कंप्यूटर फंड में देखिए जो पॉइंट फोर ए है उसमें क्लास फर्स्ट और जो सेकंड है उसके लिए कोई चार्ज नहीं किया जाता है कंप्यूटर फंड, क्योंकि वहाँ पर क्लास फर्स्ट और सेकंड में कंप्यूटर क्लासेस नहीं चलती हैं, इससे क्लास फर्स्ट और सेकंड का कोई चार्ज नहीं किया जाता है। उसके बाद क्लास थर्ड से लेकर के ऑनवर्ड हंड्रेड रुपीज़ जो है पर मंथ के हिसाब से चार्ज किया जाता है। उसके बाद देखिए point number four B, four B में है लिखा हुआ है computer science fee for elective subject in class eleventh and twelfth. जो भी बच्चे कंप्यूटर साइंस लेते हैं क्लास इलेवंथ और ट्वेल्थ में, उनको जो है एक सौ पचास रुपये पर मंथ के हिसाब से पे करना होता है, मतलब कि फ़ी, फ़ी में कैलकुलेट किया जाता है। उसके बाद देखिए पॉइंट नंबर फिफ्थ, विद्यालय विकास निधि from class one to twelfth per month, ये सभी के लिए लागू होता है, इसमें किसी के लिए भी कुछ छूट नहीं है, ये सबका लगता है। इसके बाद हम बात करेंगे S G C single girl child के लिए और आर टी कोटे के लिए। देखिए आर टी कोटे में क्या होता है कि क्लास फर्स्ट से लेकर के क्लास एट तक जो है कोई फीस नहीं लगता है। क्लास फर्स्ट से लेकर के क्लास एट तक कोई फीस नहीं लगता है। क्लास नाइन से लेकर के क्लास ट्वेल्व तक जो है नॉर्मल बच्चों की तरह उनको भी चार्ज, मतलब जो भी फ़ी वगैरह है वो सब पे करना पड़ता है, लेकिन क्लास फर्स्ट से लेकर के क्लास एट तक कोई उनका चार्ज नहीं होता है। इसी तरह जो सिंगल गर्ल चाइल्ड होते हैं उनमें क्या होता है कि क्लास फर्स्ट से लेकर के क्लास फिफ्थ तक बच्चों का फीस लगता है, लेकिन क्लास सिक्स से लेकर के क्लास ट्वेल्व तक जो है आ, किसी भी लड़की का, मतलब किसी भी बच्चे का जो सिंगल गर्ल चाइल्ड कोटे से है उसका कोई चार्ज नहीं लगता, कोई फीस नहीं लगता है। तो यहाँ पर आपको दोनों चीज़ें पता चल गई, ये जो मैंने fee structure बताया। अब इसके बाद बात करते हैं हम कि किस किस का फ़ी एग्जम्प्टेड होता है, तो वो मैं अभी आपको एक एक करके सारी लिस्ट दिखा देता हूँ, जिससे कि आपको पता चल जाएगा किसका जो है फ़ी एग्जम्प्टेड होता है और किसका नहीं होता है। तो देखिए मैं आपको इसका लिंक दे दूँगा आप अपने डिस्क्रिप्शन में वीडियो के, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद जब क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से खुल के आएगा, तो आपने यहाँ पे उसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर ये पूरा पेज खुल के आ जाएगा, तो आप इसको खुद भी रीड कर सकते हैं, बट मैं यहाँ अपनी वीडियो बता देता हूँ ताकि बहुत सारे पेरेंट्स जो होंगे, आ, हो सकता है कि नेट ना चलाना जानते हो तो उनको इस वीडियो के माध्यम से पता चल जाएगा। तो देखिए मैं जल्दी जल्दी बता देता हूँ आपको। सबसे ऊपर लिखा हुआ है केंद्रीय विद्यालय संगठन, category wise exemption from the payment of tuition fee, V V N and computer fund, ये सारी चीज़ें लिखी हुई है। सबसे पहले कैटेगरी की बात कर लेते हैं। Girls student from class first to twelfth, tuition fee उनकी एग्जम्प्टेड होती है, कंप्यूटर फंड नो एग्जम्पशन, और जो वी वी एन कंट्रीब्यूशन है वो नो एग्जम्पशन। उसके बाद S C S T student जो ट्यूशन फ़ी है एग्जम्प्टेड होती है, उसके बाद कंप्यूटर फंड नो एग्जम्पशन, उसके बाद V V N contribution no exemption. उसके बाद देखिए यहाँ जो थर्ड पॉइंट है, children of K V S employees, जो ट्यूशन फ़ी है exempted, computer fund no exemption, V V N not exemption. उसके बाद देखिए आगे लिखा हुआ है children of officers and men armed forces and paramilitary personnel killed और disabled during the hostility 1962, 1965, 1971 and 1999 and as well as to the children of defence personnel of Indian Peace Keeping Force IPKF in Sri Lanka and personnel of armed force killed और disabled और operation Meghdoot in Siachen area, operational Vijay in Kargil. तो इनके लिए देखिए जो ट्यूशन फ़ी एग्जाम्प्टेड है, कंप्यूटर फंड नो not exempted और उसके अलावा वी वी एन कंट्रीब्यूशन जो है एग्जाम्प्टेड है। उसके बाद देखिए अगला है concession of exemption from the payment of tuition fee, V V N and computer fund is also extended to the children as armed forces and paramilitary forces personnel whose parents are killed or declared missing or permanently disabled during any counter insurgency operation in India or abroad, provided the children produce the certificate granted by the concerned ministry. इनके जो फ़ी है, ट्यूशन फ़ी एग्जाम्प्टेड है, इनका सब कुछ एग्जाम्प्टेड है। उसके बाद जो अगला है children of parents who are living below poverty line up to two children and having B P L card, इनका जो है ट्यूशन फ़ी एग्जाम्प्टेड है। उसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि वी वी एन एग्जाम्प्टेड है, लेकिन जो कंप्यूटर फंड है वो एग्जाम्प्टेड नहीं है। उसके अलावा देखिए और अगला है डिसेबल स्टूडेंट, यानी जो भी बच्चे डी ए कोटे के थ्रू भर्ती होते हैं, मतलब एडमिशन लेते हैं, उनको जो है ट्यूशन फ़ी एग्जाम्प्टेड है और जो कंप्यूटर फंड है not exempted और जो वी वी एन है वो नॉट एग्जाम्प्टेड है। उसके बाद अगला जो है all girl student from class six to twelfth who happen to be the only child of their parents waive first January 2006 from V V N and computer fund, यानी कि उनका ट्यूशन फ़ी एग्जाम्प्टेड है, कंप्यूटर फंड एग्जाम्प्टेड है और साथ में वी वी एन भी एग्जाम्प्टेड है। उसके बाद लास्ट में लिखा हुआ है emergency assistant to the student, इनका देखिए exemption of V V N for one academic session is allowed. इस, इसके साथ साथ अगर किसी को हिंदी में भी अगर चाहिए तो मैं अपने कोशिश करूँगा कि इसके ऊपर अगला वीडियो बना करके आप लोग के साथ शेयर कर दूंगा। अगर आपके कमेंट आता है कि अगर आपको हिंदी में चाहिए, ये फॉर्मेट हिंदी में भी है, तो अगर आपको चाहिए तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट कर देना, मैं उसके ऊपर एक वीडियो बना दूंगा। या INSTAGRA पर अगर किसी को चाहिए तो मैं वहाँ पर आपको आ, मैं आपको वहाँ पर मैसेज कर दूंगा फ़ोटो की फ़ोटो क्लिक करके। तो दोस्तों चलिए अब मैं आपको बताता हूँ क्लास वन के लिए कुल मिला के फ़ीस कितनी लगती है। तो क्लास वन के फ़ी की बात करें तो देखिए ये एक फ़ी का चालान है जो कि किसी बच्चे का है, तो इसके ऊपर से कुछ डिटेल्स वगैरह मतलब हाइड किए हुए हैं, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए एक चार दो हज़ार इक्कीस से लेकर के तीस चार दो हज़ार इक्कीस के लिए, जैसा कि आपको पता होगा केंद्रीय विद्यालय स्कूल में क्वार्टरली वाइज जो है फ़ी जमा की जाती है, यानी हर तीन महीने की फ़ी जमा की जाती है। इस तरह से पूरे साल की जो है चार बार में फ़ी जमा की जाती है। अभी मैं आपको आगे ये भी बताऊंगा कि आप ऑनलाइन फ़ी कैसे जमा कर सकते हैं, फ़ी जमा करने कौन-कौन से दो तरीके हैं, ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो उससे पहले देखते हैं, देखिए यहाँ पे क्लास फर्स्ट के लिए बात हो रही है, तो देखिए यहाँ पर बच्चे का ट्यूशन फ़ी नहीं लगता है। जो वी वी एन है, विद्यालय विकास निधि, वो सबका कंपलसरी है, तो यहाँ पर बच्चे का पाँच सौ के हिसाब से तीन महीने का पंद्रह सौ रुपये लगा हुआ है। उसके बाद कंप्यूटर एजुकेशन फ़ी नहीं लगता है, कंप्यूटर साइंस फ़ी नहीं लगता है, लाइब्रेरी फ़ी नहीं लगता, प्रोजेक्ट फ़ी नहीं लगता है, अदर नहीं लगते हैं, अदर वी नहीं लगता है, री एडमिशन फ़ी नहीं लगता है, लेट फ़ी नहीं लगता है। तो ये कुछ नहीं लगता है। कुल मिला के क्लास फर्स्ट के बच्चे का जो है फ़ी जो लगता है पंद्रह सौ रुपये एक क्वार्टरली का लगता है, यानी तीन महीने का पंद्रह सौ फ़ी लगता है। इस हिसाब से पाँच सौ रुपये एक महीने का हो गया। तो इसी तरह से आगे जो जुलाई टू सितंबर है, अक्टूबर टू दिसंबर है, जैसे जैसे ये फ़ी जमा होती जाएगी वैसे वैसे यहाँ पर ये डिटेल्स भरती जाएंगी। ये फ़ी की रिसिप्ट होती है। तो अब बात करते हैं कि फ़ी किस किस तरीके से आप स्कूल मतलब जमा कर सकते हैं। तो देखिए इसका तरीका ये है कि या तो आप ऑनलाइन घर बैठे बैठे जमा कर सकते हैं फ़ी स्कूल की, मतलब बच्चे की, या आपको यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में जा कर के फ़ी जमा करना होगा। ऑनलाइन कैसे जमा करना है वो मैं भी आपको दिखा देता हूँ और उसका लिंक भी मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो चाहे तो आप क्लिक करके उस पर जमा कर सकते हैं। लेकिन अभी आपको तो जमा नहीं करना है, आपकी ये नॉलेज के लिए है। तो अगर फ्यूचर में कभी जमा करना होगा तो आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करके ईजिली आप वहाँ पे अपने बच्चे की फ़ी जमा कर सकते हैं। तो चलिए अभी मैं आपको वो दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर आपको अपने बच्चे की फ़ीस जमा करनी होगी। अगर फ्यूचर में आपको अगर अपने बच्चे की फ़ीस घर बैठे बैठे जमा करनी होगी तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप चाहें तो वहाँ पे उसको सेव करके रख सकते हैं, या आप कभी फ्यूचर में जमा करना हो तो आप मेरी वीडियो पे दोबारा आकर के लिंक के ऊपर क्लिक करके फ़ी डायरेक्ट जाके कर सकते हैं। यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ आपको। देखिए यहाँ पे लिखा है मेक पेमेंट, केंद्रीय विद्यालय संगठन। यहाँ पे आपको स्टूडेंट यूनिक आईडी, जब आपके बच्चे का एडमिशन हो जाएगा तो स्कूल के द्वारा एक यूनिक आईडी जनरेट की जाती है जो कि सभी बच्चों का अलग-अलग होता है। तो वो यूनिक आईडी आपको इसमें टाइप करना होगा। उसके बाद बच्चे का डेट ऑफ बर्थ जो उसके कार्ड में लिखा होगा या उसके बर्थ सर्टिफिकेट में होगा वो आपको यहाँ पे लिखना होगा। उसके बाद कैप्चा कोड, उसके बाद आपने सिंपल सा लॉगिन कर लेना है। जब आप लॉगिन करेंगे तो वहाँ पे आगे का प्रोसीजर आ जाएगा फ़ी पेमेंट करने का कि कितना फ़ी ड्यू है, तो वो आपने फ़ी पेमेंट करना है और सिंपल ईजी तरीके से आपका फ़ी जमा हो, मतलब फ़ी हो जाए, जमा हो जाएगा। फ़ी जमा करने के लिए सिंपल सा वही तरीका है कि आप यूपीआई की यूज़ कर सकते हैं या कार्ड पेमेंट कर सकते हैं, बैंक नेट बैंकिंग का यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर जैसे ही जाएंगे तो सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। जैसे नॉर्मली आजकल हम ट्रांजेक्शन्स करते हैं तो वहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस ऑप्शंस आ जाते हैं, उसी तरह से आपको इसके अंदर भी सिंपली ऑप्शन आ जाएंगे। दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, इसका लिंक आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहें तो वहाँ से कॉपी करके सेव कर सकते हैं कहीं पर। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि जितनी बातें आज की इस वीडियो मैंने बताई है सब समझ में आ गई होंगी। देखिए आपने क्या करना है कि आप जिस भी क्लास के बच्चे का चेक करना चाहते हैं किस क्लास में कितना फ़ी लगता है, किस स्ट्रीम के लिए कितना लगता है, तो आप अकॉर्डिंग टू ये जो मैंने आपको स्ट्रक्चर दिखाया है उसके अकॉर्डिंग आप कैलकुलेट कर सकते हैं ईजिली। अगर फिर भी किसी को कोई डाउट है, कैलकुलेट करने में दिक्कत है, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको कमेंट में कैलकुलेट करके बताने की कोशिश करूंगा। या आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ ये जो मैंने अभी आपको fee structure वगैरह दिखाया है इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप चाहें तो वहाँ पे भी लिंक पे क्लिक करके आप खुद वो उसको डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो के लास्ट में मैं अपने चैनल पे एक बात बोलता हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नई नई वीडियोज़ देखने के लिए केंद्रीय विद्यालय से रिलेटेड, क्योंकि वीडियो के स्टार्टिंग में मैं चाहता हूँ कि सबसे पहले आपको आपके काम की बात पता चले, उसके बाद ही सेकंड प्रायोरिटी में आता है कि आपने चैनल को सब्सक्राइब करना है या नहीं करना है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा पेरेंट्स के पास शेयर करें, ताकि जो पेरेंट्स अपने बच्चे का एडमिशन केंद्रीय विद्यालय स्कूल में कराना चाहते हैं उन सबको मेरी वीडियोज़ के माध्यम से, मेरे चैनल के माध्यम से हेल्प हो सके। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए thank you, bye bye, Jay Hind, Jay Bharat.